लेटेस्ट फार्मेसी वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन। हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डी फार्मेसी के फार्मास्यूटिक्स टू सब्जेक्ट का एक्सपेरिमेंट नंबर 57 देखने वाले हैं। The title of today's experiment is to prepare and submit methyl salicylate ointment BP. तो methyl salicylate ointment as per British pharmacopoeia कैसे बनाते हैं ये हम आज पढ़ने वाले हैं। The prior concepts towards this experiment is definition, type, storage and stability of ointment, जो कि हम सिंपल ऑइंटमेंट के एक्सपेरिमेंट के अंडर देख चुके हैं। और न्यू कॉन्सेप्ट जो है जो हम इस एक्सपेरिमेंट में फेस करने वाले हैं तो वो है formulation and method of preparation of methyl salicylate ointment, कि किस तरह से हम Methyl Salicylate Ointment प्रिपेयर करने वाले हैं। Methyl salicylate is volatile liquid and should be added to the base at as low temperature as possible. ये जो Methyl Salicylate होता है ना, ये वोलेटाइल लिक्विड होता है, तो इसीलिए उसे हमेशा लो टेम्परेचर पे ऐड करना होता है, ऐड मिक्स करना होता है बेस के साथ। अगर हम उसे हायर टेम्परेचर पे मिक्स करेंगे तो Methyl Salicylate वेपराइज हो जाएगा, तो इसीलिए Methyl Salicylate हमेशा हमें लास्ट में ऐड करना होता है। ओके, और जो बीज वैक्स हम इस प्रिपरेशन में यूज़ कर रहे हैं वो क्या करता है, वो हमारे बेस को स्टफ बनाता है, थोड़ा सा मतलब हार्ड बनाता है। The learning objective of this experiment is to understand the purpose of ointment and its method of preparation. किस तरह से हमने ये प्रिपेयर किया है simple sorry Methyl Salicylate Ointment, ये आपको समझना है और साथ ही साथ ये प्रिपरेशन आपको बना के उसे लेबल करके सबमिट करना है। अब ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने के लिए हमें कौन-कौन से एपरेटस चाहिए होते हैं वो हम देख लेते हैं। हमें चाहिए होगा beaker, measuring cylinder, ointment spatula, ointment tile, evaporating dish. अगर आप इवेपोरेटिंग डिश में ही उसे अच्छे से स्टर करके कूल करके वहाँ पे ही मिक्स कर रहे हैं तो ऑइंटमेंट स्पैचुला अगर आपने यूज़ नहीं किया तो दैट्स ओके। अब देखते हैं कि इस प्रिपरेशन को बनाने के लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ती है। तो इसके लिए हमें इंग्रेडिएंट चाहिए methyl salicylate 500 gram, white beeswax 250 gram and hydrous wool fat 250 gram. ये जो प्रिपरेशन हमने बनाने के लिए कहा है वो कहा है 20 ग्राम के लिए, लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ 10 ग्राम ही बना रहे हैं। The label of this preparation is apply directed by physician. अब ये जो इंग्रेडिएंट हमें यहाँ पे दिए हुए हैं ये दिए हैं 1000 ग्राम के फॉर्मूला के लिए। अब हमें बनाना है सिर्फ 10 ग्राम, तो हम 10 ग्राम के लिए अलग से क्वांटिटी कैलकुलेट कर लेंगे। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो है वो है methyl salicylate. As a counter irritant उसे यूज़ किया जाता है। काउंटर इरिटेंट मतलब जो पहले से ही डीप सीटेड पेन होता है उसे हम काउंटर इरिटेंट से डिप्रेस कर सकते हैं। अब वो कैसे कि अगर कहीं पे डीप सीटेड पेन है तो क्या करते हैं, Methyl Salicylate Salicylate अगर हम अपने स्किन पे अप्लाई करेंगे तो वहाँ पे थोड़ा सा ईचीनेस या फिर थोड़ा सा इरिटेशन प्रोड्यूस करेगा। उससे क्या होगा, जो डीप सीटेड पेन है ना उसका हमें थोड़ी देर के लिए थोड़ा सा भूल जाएँगे हम कि हमें वहाँ पे पेन हो रहा है, तो it will act as a counter irritant.
अब ये जो Methyl Salicylate है उसकी क्वांटिटी दी हुई है 500 ग्राम। हमें चाहिए सिर्फ 10 ग्राम बनाने के लिए, तो उसकी क्वांटिटी हमें चाहिए 5 gram. Next is white beeswax. White beeswax is used as toughening agent. हमारा प्रिपरेशन जो है ऑइंटमेंट का उसे थोड़ा सा हार्डनेस देने के लिए वाइट बीज वैक्स यूज़ करते हैं। अब इसकी क्वांटिटी जो दी हुई है वो है 250 ग्राम और हमें चाहिए होगा 10 ग्राम बनाने के लिए, वो है 2.5 gram. Base hydrous wool fat as a base के तौर पे एक्ट करता है और उसे भी हमें 10 ग्राम के लिए कैलकुलेट कर लेना है, तो so that quantity would be 2.5 gram. और ये जो हमने प्रिपरेशन बनाया है वो मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ कि किस तरह से फैक्टर कैलकुलेट करते हैं। तो हमें जो क्वांटिटी चाहिए होती है उस क्वांटिटी को जो गिवन क्वांटिटी है उसे डिवाइड करना होता है और उसके बाद जो फैक्टर आता है उसे क्वांटिटी की जो गिवन क्वांटिटी है उसे मल्टीप्लाई करना होता है और फिर हमें जो क्वांटिटी चाहिए होती है वो मिल जाती है। अब देखते हैं कि इस प्रिपरेशन को बनाते कैसे हैं। What are the step wise procedure. First, melt the grated beeswax and hydrous wool fat in evaporation dish on a water bath. क्या करना है, पहले वाटर बाथ एडजस्ट कर लेना है। वाटर बाथ एडजस्ट करने के बाद उसमें ग्रेटेड बीज वैक्स, जो बीज वैक्स को हमने स्मॉल स्मॉल पीसेस में कट कर लिया है, वो बीज वैक्स और वूल फैट हमें एक दूसरे के साथ उसे मेल्ट कर लेना है अच्छे से। और मेल्ट होने के बाद उसे हीट सोर्स से रिमूव कर लेना है और उसे कूल करना है, अलाउ टू कूल। उसके बाद उसमें क्या करेंगे, सबसे लास्ट में Methyl Salicylate ऐड करेंगे और जब तक वो मिक्सचर सॉलिडिफाई नहीं हो जाता तब तक हम उसे स्टर करते रहेंगे। स्टर करने के बाद हम उसे सुटेबल कंटेनर में ट्रांसफ़र करेंगे, उसे कॉक करेंगे और प्रिपेयर करेंगे। जो लेबल हुआ है हमारा उसे लेबल में अटैच, लेबल को प्रिपरेशन पर अटैच करेंगे और उसके बाद उसे सबमिट कर देंगे। Now we will see how to prepare the Methyl Salicylate ointment in actual. ये जो है ये हम एनिमेटेड वीडियो आपको दिखा रहे हैं, सो लेट्स सी। तो इस एनिमेटेड वीडियो में हम देखने वाले हैं how to prepare and submit Methyl Salicylate ointment BP 10 gram. तो ये हमने सबसे पहले बर्नर सेट कर लिया है, बर्नर हमने ऑन कर लिया है, इसे बंसन बर्नर भी कहते हैं। और उसके ऊपर हमने ये ट्राइपॉड स्टैंड रख दिया है ताकि उसके ऊपर हम इवेपोरेटिंग डिश या फिर वाटर बाथ सेट कर सकें। ओके, और वाटर बाथ हमने यहाँ पे सेट कर लिया है। अच्छे अच्छे से बॉईल आने तक वहाँ पे हमें उसे उबाल लेना है, वाटर को एक बार उबाल आने तक। ओके, और उसके बाद हमें क्या करना है, जो बीज वैक्स और हाइड्रस वूल फैट होता है उसे इवेपोरेटिंग डिश में प्लेस करना है। इवेपोरेटिंग डिश में प्लेस करने के बाद हमें उसे मेल्ट कर लेना है। तो जब तक हम उसे मेल्ट कर लेंगे तो उसके बाद उसे हम हीट सोर्स से अलग कर लेंगे और हीट सोर्स से अलग करने के बाद उसे हम थोड़ा सा कूल होने देंगे। कूल करने के बाद हम उसमें Methyl Salicylate ऐड करेंगे। और जो Methyl Salicylate होता है ये आपको सॉलिड फॉर्म में भी अवेलेबल होता है और लिक्विड फॉर्म में भी अवेलेबल होता है।
तो आप लिक्विड फॉर्म में ही यूज़ करिए और उसे मिक्स करने के बाद अच्छे से स्टर करें। स्टर करने के बाद वो क्या हो जाएगा, आपका मिक्सचर सॉलिडिफाई हो जाएगा। जब तक सॉलिडिफाई नहीं होता तब तक आपको उसे स्टर कर लेना है और स्टर करने के बाद जब आपका मिक्सचर सॉलिडिफाई हो जाए तब आपको इस वाइड माउथ टाइप के कंटेनर में उसे प्लेस कर लेना है और उसे अच्छे से लेबल करके सबमिट करना है। ओके, तो हमारा प्रिपरेशन रेडी है और प्रिपरेशन रेडी करने के बाद हमने अपना लेबल भी बना लिया है और कुछ इस तरह का लेबल का फॉर्मेट होता है। सबसे पहले आएगा टाइटल ऑफ द एक्सपेरिमेंट, मतलब जो प्रिपरेशन हमने बनाया है वो। The preparation is methyl salicylate ointment, 10 gram हमने बनाया है तो उसके सामने quantity for Miss Manju, Miss Manju के लिए बनाया है। Bright Pharma ने डिस्पेंस किया है। रजिस्ट्रेशन नंबर है 57, डेट है 16 मई 2021 को हमने बनाया है। इसे जो स्टोरेज कंडीशन है वो हमें वेल क्लोज कंटेनर में स्टोर करना है ताकि Methyl Salicylate इवेपोरेट ना हो जाए और कूल प्लेस में हमें स्टोर करना है। अब ये जो प्रिपरेशन होता है ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए होता है, टॉपिकल एप्लीकेशन के लिए होता है, तो इसे ओरली एडमिनिस्टर करना नहीं होता, इसीलिए हमने डायरेक्शन दिया है फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली और apply as directed by physician. अब मैंने मैन्युफैक्चरर का name Bright Pharma private limited यहाँ पे इंडिया में मेंशन किया हुआ है, आप अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिख सकते हैं। The use of this preparation is counter irritant और रिजल्ट में क्या लिखेंगे, 10 grams of methyl salicylate ointment is submitted in white mouth bottle for inspection with special instruction on label as apply as directed by physician. So इस तरह से आप रिजल्ट लिखेंगे। अब इसमें जो क्वेश्चन है, what is the purpose of beeswax, beeswax हम किस लिए यूज़ करते हैं, रोल क्या है बीज वैक्स का, वो आपको कैटेगरी में ऑलरेडी मेंशन किया हुआ है, टाइप ऑफ द इंग्रेडिएंट। उसके बाद में what is the another name of hydrous wool fat, hydrous wool fat को लैनोलिन ऐसा भी कहते हैं। Should ointments be diluted before using, why, क्या हम ऑइंटमेंट को डाइल्यूट करते हैं यूज़ करने से पहले, अगर हाँ तो क्यों करते हैं। डिफाइन एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक क्या होते हैं, तो एनाल्जेसिक क्या होते हैं उसका आपको एक्सप्लेनेशन लिखना है, क्या होते हैं एनाल्जेसिक, उसकी डेफिनेशन लिखनी है। Give the name of similar marketed preparation and its manufacturer. अब ये जो हमने Methyl Salicylate Ointment बनाया है उसका आपको सिमिलर मार्केटेड प्रिपरेशन कोई है तो वो लिखना है, कौन से मैन्युफैक्चरर ने बनाया है वो मेंशन करना है। And six question is why methyl salicylate is incorporated at very low temperature to the base. क्यों करते हैं Methyl Salicylate लास्ट में ऐड, क्योंकि वो वोलेटाइल होता है। अगर हम हायर टेम्परेचर पे उसे वहाँ पे इनकॉर्पोरेट करेंगे तो हो सकता है कि वो वोलेटाइल है तो वेपराइज हो जाए, हो सकता ही नहीं, वो हो ही जाएगा, इसीलिए उसमें हम लास्ट में ऐड करते हैं लो टेम्परेचर में to the base. So these are the question. आपके टीचर्स ने जो आपको क्वेश्चन अलॉट किए हैं आप उस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
ये जो रेड कलर का एरो आप देख रहे हैं उसके सामने मेरे चैनल का लोगो है, वहाँ पे क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पे जो फ्लैश हो रही है वो है मेरे रिलेटेड वीडियो की कुछ लिस्ट, वहाँ पे क्लिक करके आप मेरे रिलेटेड वीडियोस भी देख सकते हैं। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और देखते रहिए Bright Pharma.